Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक यूनिक कॉम्बिनेशन। आज हम बनाएंगे green beans ऑमलेट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हम एक पैन में तीन tbsp तेल गरम कर लेंगे और इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। जीरे के चटकने के बाद हम इसमें शामिल करेंगे एक tbsp बारीक कटा हुआ लहसुन, एक tbsp बारीक कटा हुआ अदरक और इसी के साथ हमने एक बड़ी हरी मिर्च को भी बारीक काट लिया है, उसे भी हम इसमें शामिल कर देंगे। और लहसुन का कलर थोड़ा चेंज होने लगे तब तक हम इसे तेल में फ्राई कर लेंगे। तीस से पैंतीस सेकेंड तक फ्राई करने के बाद जब लहसुन का कलर चेंज होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ की दो प्याज को बारीक काट लिया है। प्याज को हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस ये थोड़ी सॉफ्ट होने लगे तब तक हमें इसे फ्राई करना है। तो तीन से चार मिनट के बाद आप देखेंगे कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे green beans, जिसे french beans भी कहा जाता है। तो हमने यहाँ पर 500 ग्राम बीन्स ली और बीन्स को हमने बारीक काट लिया है। अभी हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर हम इनको तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इसे हमने हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कि बीन्स थोड़े क्रंची होने लगे हैं। और इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि स्वाद अनुसार नमक, एक tsp धनिया पाउडर, डेढ़ tsp लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और एक चौथाई tsp हल्दी पाउडर। और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक काट लिया है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इन मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक हम इनको भूनेंगे। मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक हमने इसे दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर भून लिया है। और अब हमें इस सब्ज़ी को गलाना है, तो सब्ज़ी को गलाने के लिए हम इसमें आधा कप पानी ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो इसे लो फ्लेम पर दस से बारह मिनट के लिए पका लें या फिर तब तक पकाएं जब तक कि बीन्स गल ना जाए, और बीच में हम इसे चेक कर लेंगे। तो हमने इसे कवर करके तब तक पकाया जब तक कि सब्ज़ी अच्छे से पक ना जाए। तो दस से बारह मिनट के बाद आप देखेंगे कि बीन्स अच्छे से गल चुके हैं और हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपके बीन्स गले नहीं हैं तो आप इसे कुछ देर के लिए और पका लें। अब हम इसकी एक लेयर बना देंगे। तो यहाँ पर हमें सब्ज़ी की एक लेयर अच्छे से सेट कर देनी है।
और अब हम इस पर अंडों की लेयर बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर 5 अंडों को तोड़ कर ले लिया है और अंडों को हमने अच्छे से फेंट लिया। अंडे हम इस पर इस तरह से ऐड करेंगे कि इसकी एक लेयर सेट हो जाए। तो सब्जी और अंडे की एक एक लेयर अच्छे से सेट करने के बाद हम इसमें एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक चौथाई टीस्पून नमक स्प्रिंकल करेंगे। और अब हम इस पर ऐड करेंगे तेज़ गरम तेल। तो दूसरी तरफ हमें 2 tbsp तेल को तेज़ गरम कर लेना है। तेल को हम इतना गरम करेंगे कि इसमें से धुआं निकलने लगे और गर्मा-गर्म तेल को हम तुरंत अंडों पर ऐड कर देंगे और इसे फिर से कवर करके लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे। तो हमने इसे लो फ्लेम पर सिर्फ 2 मिनट के लिए पकाया है और आप देख सकते हैं कि अंडे भी अच्छे से कुक हो गए हैं। तो गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे। फ्रेंच बीन विथ एग्स की ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।